तो Brock Lesnar की एक ऐसी अनसीन फुटेज सामने आई है जिसमें उन्होंने एक्नॉलेज किया है पॉल ब्रदर्स को। और क्या John Cena अब हमें फ्यूचर में कभी चैंपियन बनते हुए नहीं नजर आएंगे? बात करेंगे the rock के royal rumble status के बारे में। सर्वाइवर सीरीज हो चुका है सोल्ड आउट और becky lynch ने भी अपना रिटर्न टीज कर दिया है। तो काफी सारी कमाल की और इंटरेस्टिंग अपडेट्स होने वाली हैं इस वीडियो में। वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं wrestle bug. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं सर्वाइवर सीरीज के टिकट सेल्स की। और जैसा कि आपको पता है सर्वाइवर सीरीज अब बस कुछ ही दिन दूर है, तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि सर्वाइवर सीरीज लगभग सोल्ड आउट हो चुका है, क्योंकि wwe ने जो वहां पर टिकट्स अवेलेबल कराए थे वो थे 12,918 टिकट्स, जिसमें से 12,735 टिकट्स बिक चुके हैं और अब केवल 183 टिकट्स बाकी हैं। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि ये ऑलमोस्ट सोल्ड आउट ही है। और वैसे भी जब wwe इतने सारे टिकट सेल कर ही चुकी है तो उनके लिए 183 टिकट्स क्या ही चीज है। तो ऐसे में इस बार का सर्वाइवर सीरीज फैन से बिल्कुल खचाखच भरा होने वाला है। becky lynch की बात करें तो उनके बारे में ये रूमर्स आ रहे हैं कि वो women survivor series war games match में होने वाली हैं और बताया ऐसा जा रहा है कि वही बियांका ब्लेयर की टीम के फिफ्थ मेंबर होने वाली हैं। तो ऐसे में रिसेंटली उन्होंने अपने रिटर्न के रूमर को लगभग कंफर्म कर दिया है और आप उनकी Instagram स्टोरी देख ही सकते हैं जहां पर वो जेम्स स्वान के साथ वर्कआउट कर रही हैं और यहाँ पर वो काफी रिप्ड भी नजर आ रही हैं। तो हम मान सकते हैं कि उनका रिटर्न बहुत ही करीब है और हो सकता है रूमर्स बिल्कुल सच हो और हमें becky lynch सर्वाइवर सीरीज में देखने को मिले। बाकी आपको क्या लगता है becky lynch का रिटर्न होगा या नहीं, आप कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। अगली स्टोरी vince McMahon से जुड़ी है और wwe के एक लेजेंड का ऐसा कहना है कि vince McMahon बहुत ही ज्यादा शॉक हो गए थे जब क्रिस जेरिको ने AEW को ज्वाइन किया था। और जैसा कि आप जानते हैं क्रिस जेरिको को रेसलिंग इंडस्ट्री में लगभग 30 साल हो चुके हैं और इन 30 सालों में उन्होंने सबसे ज्यादा समय wwe में बिताया है। तो ऐसे में wwe के hall of famer Road Dogg का यह कहना है कि उनके रिलेशन काफी कमाल के थे। तो recently Road Dogg Vince McMahon और क्रिस जेरिको के रिलेशनशिप के बारे में बात करते हैं और उनका यह कहना है जब क्रिस जेरिको AEW में चले गए थे तो वो बहुत ही ज्यादा शॉक हो गए थे। और रोड डॉग का ऐसा कहना है कि vince McMahon चाहते थे कि क्रिस जेरिको अपने AEW कॉन्ट्रैक्ट से बाहर आ जाएं। तो ऐसे में हम समझ सकते हैं कि vince McMahon क्रिस जेरिको को कितना पसंद करते थे और पसंद हो भी क्यों ना, क्योंकि उन्होंने इतने समय तक wwe में काम किया है और वो एक काफी कमाल के सुपरस्टार भी थे। तो अब बात कर लेते हैं Brock Lesnar के उस अनसीन फुटेज की जिसमें उन्होंने एक्नॉलेज किया है पॉल ब्रदर्स को। और रिसेंटली जेक पॉल अपने चैनल पर एक व्लॉग अपलोड करते हैं जिसमें एक पार्ट Brock Lesnar का भी था और उनकी एक फुटेज बहुत ही ज्यादा वायरल हो रही है जिसमें जेक पॉल कह रहे हैं कि मैं थोड़ा सा नर्वस हूँ, जिस पर Brock Lesnar कह रहे हैं कि मैं तुम लोगों के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ और मैंने तुम्हें पहले भी फॉलो किया है और मुझे तुम लोगों पर गर्व है, तुम लोगों ने अच्छा काम किया है। और वो फुटेज आप अपनी स्क्रीन पर देख ही सकते हैं।
Excited?
Yeah, I'm I'm a little nervous just 'cause I never done it before, but
I'm excited for you guys. I followed you guys. I'm proud of you guys.
thanks.
You've done well.
We're at the
और Brock Lesnar से ऐसी तारीफ सुनना कोई छोटी मोटी बात नहीं है, बल्कि एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है। और ये जेक पॉल और लोगन पॉल के लिए काफी कमाल की बात है और मुझे यकीन है हमें फ्यूचर में भी उनके साथ काफी कमाल की चीजें होती हुई नजर आएंगी। हमारी अगली update the great one the Rock के royal rumble status से जुड़ी है।
और रिंग साइड न्यूज का ये कहना है कि उन्होंने wwe के एक क्रिएटिव मेंबर से ये कंफर्म किया है कि the rock royal rumble में नहीं होने वाले, और इसका बस एक ही रीजन है कि उनका शेड्यूल बहुत ही ज्यादा लोडेड है। और उनका ये भी कहना है कि उनका डेली रूटीन मिलियन डॉलर्स का होता है। और उनका ये भी कहना है कि वो 2023 में एक्सएफएल रिलॉन्च पर फोकस करने वाले हैं। तो ऐसे में हम मान सकते हैं कि the rock royal rumble में नहीं आने वाले। सो हमारी फाइनल अपडेट John Cena से जुड़ी है और एक लेजेंड उनकी करंट सिचुएशन के बारे में बात करते हैं। wwe के hall of famer Road Dogg ने अपने ओ you didn't know के पॉडकास्ट पर John Cena के बारे में बातें की। वो कहते हैं कि अगर फैंस ऐसा सोचते हैं कि John Cena कभी भी एक फुल टाइमर के तौर पर वापस आएंगे तो वो बहुत ही ज्यादा मुश्किल है और वो केवल कुछ ही गिनी चुनी डेट्स पर आने वाले हैं और ऐसा नहीं होने वाला कि wwe उन्हें किसी चैंपियनशिप मैच में डालेगी और वो जीत जाएंगे, क्योंकि wwe उन्हें ज्यादा से ज्यादा किसी गो होम एडिशन या फिर पेपर व्यू में दिखा सकती है। तो ऐसे में रोड डॉग का ये मानना है कि John Cena कभी भी फ्यूचर में चैंपियन नहीं बनने वाले और ये बात उनके फैंस के लिए सुनना काफी हार्ड हो सकती है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या John Cena फिर से चैंपियन बनेंगे या नहीं, आप कमेंट में बता सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते रहेंगे आपसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।